नमस्कार, स्वागत है आपका Special Day में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। आज विश्व हिन्‍दी दिवस है। दुनिया भर में हिन्दी के चाहने वालों के लिए 10 जनवरी का दिन बेहद खास है, क्योंकि इस दिन विश्व हिन्‍दी दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाए जाने का मकसद दुनिया भर में हिन्दी का प्रचार प्रसार करना है, साथ ही हिन्दी को अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में स्थापित करना है। विश्व में जिन देशों में भारत के दूतावास हैं, वहां खासतौर पर इस दिवस को मनाया जाता है। यही नहीं, देश भर के सभी सरकारी कार्यालयों, विश्वविद्यालयों में विशेष कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। विश्व हिन्‍दी दिवस के इतिहास की बात करें तो साल 2006 में तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने 10 जनवरी को विश्व हिन्‍दी दिवस के तौर पर मनाए जाने की घोषणा की थी। तभी से इस दिन को विश्व हिन्‍दी दिवस के तौर पर मनाया जाता है। बता दें कि हिन्‍दी दिवस और विश्व हिन्‍दी दिवस के बीच फर्क है। हिन्‍दी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है और वहीं 10 जनवरी को विश्व हिन्‍दी दिवस मनाया जाता है। आइए अब आपको कुछ विश्व हिन्‍दी दिवस की जुड़ी खास बातें बताते हैं। दुनिया भर में हिन्दी के प्रचार प्रसार के लिए पहला विश्व हिन्दी सम्मेलन 10 जनवरी 1975 को नागपुर में आयोजित किया गया था। इसलिए इस दिन को विश्व हिन्‍दी दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस सम्मेलन में 30 देशों के 122 प्रतिनिधि शामिल हुए थे। 2006 के बाद से हर साल 10 जनवरी को विश्व भर में विश्व हिन्‍दी दिवस मनाया जाता है। पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने 10 जनवरी 2006 को हर साल विश्व हिन्‍दी दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी। विदेशों में भारतीय दूतावास विश्व हिन्‍दी दिवस के मौके पर विशेष आयोजन करते हैं। सभी सरकारी कार्यालयों में विभिन्न विषयों पर हिन्दी में कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। नॉर्वे में पहला विश्व हिन्‍दी दिवस भारतीय दूतावास में मनाया गया था। इसके बाद दूसरा और तीसरा हिन्दी दिवस बेहद धूमधाम से मनाया गया। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने हिन्दी को राजभाषा का दर्जा दिया था। तभी से 14 सितंबर को हिन्दी दिवस मनाया जाता है। अभी विश्व के सैकड़ों विश्वविद्यालयों में हिन्दी पढ़ाई जाती है और पूरी दुनिया में करोड़ों लोग हिन्दी बोलते हैं। यही नहीं, हिन्दी दुनिया भर में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली पांचवी भाषाओं में से एक है। दक्षिण प्रशांत महासागर के मेलानेशिया में फिजी नाम का एक द्वीप है। फिजी में हिन्दी को आधिकारिक भाषा दर्ज किया गया है। फिजी में हिन्दी को आधिकारिक भाषा का दर्जा दिया गया है। इसे फिजियन हिन्दी या फिजियन हिंदुस्तानी भी कहा जाता है। यह अवधी, भोजपुरी और अन्य बोलियों का मिला-जुला रूप है। Pakistan, Nepal, Bangladesh, America, Britain, Germany, New Zealand, संयुक्त अरब अमीरात, युगांडा, त्रिनिदाद, मॉरिशस और साउथ अफ्रीका समेत कई देशों में हिन्दी बोली जाती है। साल 2017 में ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में पहली बार अच्छा, बड़ा दिन, बच्चा और सूर्य नमस्कार जैसे हिन्दी शब्दों को शामिल किया गया। विश्व आर्थिक मंच की गणना के अनुसार हिन्दी विश्व की 10 शक्तिशाली भाषाओं में से एक है। तो ये थी कुछ खास और अहम बातें। अगर आपको हमारी ये रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।